हाई विवस, वनकम अगर आप हमारे चानल के लिए नया हैं तो आपके लिए स्वागत अभी तक आप नहीं सब्स्क्रेब कियें तो तुरन सब्स्क्रेब कीजिए साथ में उस बेल आइकॉन को भी दबाईगी आज हमारा कॉंसप्ट है तमल में हा नही की सवाल कैसे बनाईगी उसके बारे में ही देखने वाले हैं तमल में इसी तरक सवाल बनाना हैं तो उसके लिए चार प्रकार होता है उसमें पहला प्रकार कैसे होता है उसके बारे में आज हम देखने वाले हैं प्रशन बनाने के पहले हां के लिए क्या होता है नहीं के लिए क्या होता है उसके बारे में देखेंगे अगर हां कहना है तो उसके लिए आमाम आमाम इसी तरह कहना चाहिए लेकिन तमल में हम आक्री ब्यंजन में स्ट्रेस नहीं लगाते हैं इसलिए वो इमको छोड़कर आमा, आमा ऐसे कह सकते हैं बाचीत में हां के लिए आमा, आमा ऐसे कहेंगी नहीं के लिए इल्लै, इल्लै इधर भी अंत में स्ट्रेस नहीं आएगा इसलिए ये तो बादशित में इल इल इसी तरक ही आयेगा इस पहले प्रकार में वाक्य कैसे बनाएंगे उसके लिए एक उतारन अगर आपको पूछना है येक पुस्तक है इसी तरक पूछना है तो उसके लिए इद पुत्तगमा ऐसे पूछ सकते हैं इद पुत्तगम इसका मतलब है एक पुस्तक है अगर हा नहीं की सवाल पूछना है क्या एक पुस्तक है पूछना है तो उसके लिए इद पुत्तगमा इद पुत्तगमा ऐसे होता है इदर क्या होता हैं तो पुतगम ये शब्द तो व्यंजन में इम में अंत होता हैं उसके साथ सिर्फ आ को जुडेंगे तो ओ तो हा नहीं सवाल बन जाएगा अगर किसी शब्द व्यांजन में अंत होता हैं तो उस व्यांजन के साथ आ को जुड़ेंगे तो वो तो हा नहीं की सवाल की तरक होगा इद पुतगम, पुतगम के साथ आ को जुड़कर इद पुतगमा पूछेंगे तो वो तो हा नहीं की सवाल होता हैं इसी तरक और कुछ उतारन देखने के पहले हम पहले कुछ नया शब्द और उसके साथ आ को जुडेंगे तो वो कैसे बदलता है वो सब देख लेंगे अब हमारा पहला शब्द है पुत्तगम पुस्तक के लिए पुत्तगम होता है उसके साथ आ को जुडेंगे तो पुत्तगमा आईसे आएगा अगला शब्द है कुडम सुराही के लिए कुडम कहते हैं अगर इसके साथ आ को जुडेंगे तो कुडमा, कुडमा, ऐसे आएगा बर्तन के लिए पातिरम, पातिरम, उसके साथ आ को जुड़ते समय पातिरमा, पातिरमा, ऐसे आता है और अगला शब्द है, कुट्ता के लिए नाई, नाई उसके साथ आ को जुड़ते समय नाया, नाया, ऐसे आयेगा शेर के लिए सिंगम, उसके साथ आ को जुड़ेंगे तो सिंगमा, सिंगमा, ऐसे आता है और कोयल के लिए कुईल, कुईल, उसके साथ आ को जुड़ते समय खुईला और मयूर के लिए माईल उसके साथ आ को जुड़ेंगे तो माईला और मुर्गी के लिए सेवल इसके साथ आ को जुड़ेंगे तो सेवला ऐसे आएगा अध्यापक के लिए आसरियर आखो जुड़ने से आसरियरा विद्यार्थी के लिए मानवर आखो जुड़ेंगे तो मानवरा और नवकर के लिए वेले कारर उसके साथ आ को जुड़ते समय वेले काररा वेले काररा माली के लिए तोटकारर इसके साथ आ को जुड़ते समय तोटकाररा अईसे आएगा दुकांदार के लिए खड़े कारर आ के साथ कड़े काररा पल्वाला के लिए पढ़ काररा पल्ड कारर आ के साथ पल्ड काररा पल्ड काररा सब्जी वाला के लिए खाईगरी कारर आ के साथ काईगरी काररा खाईगरी काररा फूल वाला के लिए पू कारर पू कारर आ के साथ पू काररा पू काररा इसी तरख एशब्दों बदलता है दूद वाला के लिए पाल कारर पाल कारर इसके साथ आ को जुड़ते समय पाल काररा पाल काररा इसी तरख आएगा तमड में बहुचन बनना बहुत आसान है क्योंकि एकवचन के साथ गल को जुड़ेंगे तो वो बहुचन बनता है खुदिरे, खुदिरे, इसका मतलब है गोड़ा गोड़े कहने के लिए खुदिरे गड़, खुदिरे के साथ गल को जुड़कर उदे उसे बखुवचन बनाते हैं हम तमल में बखुवचन के साथ अगर हा नहीं सवल बनाना हैं तो वो बहुत आसान है क्योंकि हमेशा बखुवचन तो गल में अंत होता हैं तो गल के साथ आ को जुड़ेंगे तो वो तो हा नहीं की सवल बन जाएगा इधर देखेंगे तो गुदिरे गला, खुदिरे गला इसी तरह हम प्रशन में प्रयोग करते हैं और बक्रा के लिए आड उसके साथ गल को जुड़ते समय आड गल आड गल आ के साथ प्रशन बनना हैं तो आड गला आड गला ऐसे आयेगा दोस्त के लिए नंबर, नंबर बक्राशन में कहते समय नंबर गल उसके साथ आखो जुड़ते समय नंबर गला ऐसे आएगा अब हम इसका प्राक्टस करेंगे पहला हैं इध पुस्तक हैं पूछने के लिए इध पुस्तक मां इसके लिए जवाब देते समय हमारे लिए हमारे सामने एक पुस्तक ही है सो इसलिए हां के तरक जवाब देते हैं हां एक पुस्तक हैं कहने के लिए आमा इद पुत्तगम वक कुत्ता है इसे तमण में पूछना हैं तो अद नाया लेकिन इधर तो एक गोड़ा है उट्तार नगी गोडा हैं इसलिए जवाब देते समय इल्ल अधुकुदिरे नहीं ओ गोडा है कहने के लिए इल्ल अधुकुदरे कहते हैं यकफल 10 रुपया पूछना हैं तो उसके लिए इंदपळों 5 रुबाया इंदपळों 5 रुबाया सो रूबाई रूपया के लिए रूबाई उसके साथ आखो जुड़कर रूबाया पूछते हैं सो इधर हाँ एक फल दस रूपया हैं कहना हैं तो आमा इंद पड़ों पत्तु रूबाई एक फल दस रूपया ही हैं सो ही हैं कहना हैं तो उसके लिए दान को प्रयोग करेंगी आमा इंद पड़ों पत्तु रुबादां आमा इंद पड़ों पत्तु रुबादां ऐसे प्रयोग करेंगी ओफल भी 10 रुपया हैं पूछना हैं तो अंदपड़ मों पत्त रूबा या इसी तरक आप पूछ सकते हैं जवाब देते समय नहीं वक्त 20 रुपया हैं कहना हैं तो इल्ल अधि 20 रूबा ऐसे कह सकते हैं आपको येक E-Road Station हैं पूछना हैं तो उसके लिए इदी E-Road Station आ इसी तरक पूछ सकते हैं जवाब देते समय हाँ येक E-Road Station हैं कहना हैं तो आमा इदी E-Road Station इसी तरक आप जवाब दे सकते हैं येक कौएमबतो स्टेशन हैं पूछना हैं तो उसके लिए इदी E-Road Station आ इदी E-Road Station आ इसी तरक आप पूछ सकते हैं जवाब देते समय नहीं आगला स्टेशन की E-Road Station हैं पूछना हैं तो उसके लिए इल्ल आड़त स्टेशन दां कौएमबतोर इसी तरक आप जवाब दे सकते हैं आप दुकान दार हैं इसी तरक आपको सावाल बनाना हैं तो उसके लिए नींग कड़े काररा इदर जवाब देते समय हां क्या चाहिए पूछना हैं तो उसके लिए इसी तरक आप जवाब दे सकते हैं वे तुमारे अध्यापक पूछना हैं तो उसके लिए आवर उन आसरियरा इसी तरक आप पूछ सकते हैं इदर जवाब देते समय नई वे मेरे अध्यापक नहीं हैं कहना हैं तो उसके लिए इसी तरक आप जवाब दे सकते हैं वे दोस्त हैं इसी तरक आपको सवाल पूछना हैं तो आवंगा नन्बरगला वे के लिए आवरगल होता है लेकिन बाचित में वो तो आवंगा की तरक ही हम प्रयोग करते हैं आवंगा नन्बर गला इसी तरख आप सवाल पूछेंगे तो उसके लिए जवाब देते समय हाँ वे दोस्त हैं कहना हैं तो आमा आवंगा नन्बर गल्ड ऐसे आएगा ए सबजी दुखाने हैं पूछना हैं तो उसके लिए इवेगल काईगरी कड़े गला इसी तरख आप प कहना हैं तो इल्ल इवेगल पड़कड़े गल इसी तरख आप जवाब दे सकते हैं आज हम तमड में हा नहीं सवाल बनाना हैं तो उससे कैसे बनाएंगे उसमें चार प्रकार में पहला प्रकार कैसे होता हैं उसके बारे में देखे हैं तो बाकी सब कुछ प्रकार के बारे म आम अगला वीडियो में देख्केंगी नन्री बनकम